वैसे तो माँ के लिए कोई दिन नहीं होता, क्योंकि माँ के बिना एक दिन भी पूरा नहीं होता। ये बात अलग है कि एक खास दिन को माँ के नाम से निश्चित कर दिया है और ये दिन हर साल मई के दूसरे हफ्ते के रविवार को mothers day के तौर पर मनाया जाता है। इस बार ये खास दिन 10 मई को मनाया जा रहा है। माँ, जिसके लिए अपने बच्चों की खुशी के आगे हर तकलीफ छोटी लगती है। mothers day बस एक जरिया देता है अपनी माँ के लिए अपनी तरफ से कुछ करने का। इस साल कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन में mothers day का सेलिब्रेशन थोड़ा फीका हो सकता है। घमासान डॉट कॉम और एम ग्रुप इस लॉकडाउन में उन मातृ शक्तियों को सलाम कर रहा है जो अपने प्रोफेशन के साथ-साथ अपने बच्चों का भी ख्याल रख रही हैं। आज घमासान डॉट कॉम और एम ग्रुप आपको शहर की उन महिलाओं के बारे में बताने जा रहा है जो परिवार और बच्चों के साथ-साथ अपने प्रोफेशन को भी आगे बढ़ा रही हैं। सुरभि मनोचा चौधरी एक माँ होने के साथ-साथ कॉलमिस्ट और बाइकर भी है। वो अपनी बेटी के बारे में कहती है कि माँ होना अपने शरीर के बाहर अपने आप को चलते हुए, बात करते हुए देखना है। मेरी बेटी होने के पहले मैं कॉरपोरेट सेक्टर में थी। ये मेरे लिए बहुत ही बड़ा डिसीजन था कि अब मैं काम करूँ या नहीं, लेकिन मैंने काम के ऊपर आद्या को चुना। उसको चलते बोलते हंसते देखना मेरी ज़िंदगी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया। आज वो 10 साल की है और मैं दुनिया में बहुत सारे काम करती हूँ। मैं अपने आप को गर्व से वुमन ऑफ द वर्ल्ड बोलती हूँ और इसके लिए सारा श्रेय आद्या को जाता है, क्योंकि वो बहुत ही लो मेंटेनेंस चाइल्ड है। हम बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, हम हर बात शेयर करते हैं। वो मुझे तैयार होने के लिए, मेरे फैशन सेंस के लिए कई बार चिढ़ाती भी है। मुझे अच्छा भी लगता है। आद्या जीवन को बहुत करीब से देखती है और उसका जीवन को देखने का नज़रिया बहुत ही अलग है। उसको किताबें पढ़ने का शौक है। वो साइकोलॉजिस्ट बनना चाहती है और उसको अभी से ही अपना प्रेरणा स्रोत मानती हूँ। मैं बाइकर हूँ और आद्या बड़ी होकर मेरे साथ अपनी बाइक लेकर एक बाइकिंग पर जाना चाहती है। मीनल गवलानी एक माँ होने के साथ वर्किंग वुमन है। मीना पिछले डेढ़ दशक से टीचिंग लाइन में है, साथ ही चोइथराम स्कूल की स्वयंसेवक हैं। mothers day पर अपने विचार साझा करते हुए उन्होंने बताया कि अपने बच्चों के जीवन में एक माँ का प्रभाव गणना से परे है। वास्तव में इस कथन पर विश्वास करती हूँ। मैं चोइथराम इंटरनेशनल स्कूल में एक समन्वयक हूँ। मेरा 10 साल का बेटा विहान मेरी सबसे बड़ी ताकत है। हम दोनों प्यार, देखभाल, दोस्ती और सम्मान के साथ एक दूसरे के साथ घनिष्ठ संबंध साझा करते हैं। वो है जो हमेशा चाहता था कि मैं कई बार काम करूं। वो जब मैंने काम छोड़ने का सोचा तो उसने मुझे निर्देशित किया कि सच्चा आनंद आपके काम में है। मैं अपने बेटे के रूप में अद्भुत उपहार के साथ मुझे आशीर्वाद देने के लिए भगवान का आभार व्यक्त करती हूँ।
सुप्रिया मदान, एक बेटी की माँ होने के साथ साथ सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं। वो कहती हैं कि एक बेटी अतीत की सुखद यादें, वर्तमान में खुशी से भरे पल और भविष्य की आशा और वादा है। उसे देखना मेरे अपने विस्तार को देखने जैसा है। वो मुझे एक ही समय में शक्ति और धैर्य देता है। रविंदर छाबड़ा। रविंदर छाबड़ा अपने बच्चों के साथ दूसरों की सेहत का भी ध्यान रखती है। वो प्रसिद्ध आहार विशेषज्ञ और फिटनेस फ्रीक हैं। उनका कहना है कि माँ बनना हर तरह से महिला को पूरा करता है। माँ की ज़िम्मेदारी किसी भी उम्र में खत्म नहीं होती। माँ होना एक वरदान और एक अलग अनुभव है। रीना मखीजा एक बेटे की माँ होने के साथ फ़ैशन डिज़ाइनर है। mothers day पर अपने विचार साझा करते हुए कहती हैं कि माँ बनना सबसे बड़ा उपहार है, जो एक महिला के पास हो सकता है। मुझे माँ बनना पसंद है और मेरे छोटों को दोस्त बनाना। मैं मातृत्व की इस यात्रा के दौरान सीखे गए परीक्षणों और पाठों का आनंद लेती हूँ। ये एक युवा के दिमाग में आकार देने में मदद करता है और उन्हें खिलने देता है। उन्होंने बताया कि जब मैं 21 साल की थी तब मेरी शादी हो गई और 23 साल की हुई तब मुझे बेटी हुई। मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। हालाँकि मुझे अपने मातृत्व और फ़ैशन के लिए अपने जुनून के बीच संतुलन तलाशना पड़ा। अपने पति के समर्थन के साथ मैंने अपने बंगले की गैरेज में सिर्फ़ एक कारीगर के साथ अपना खुद का डिज़ाइनर लेबल स्टूडियो शुरू किया। मुझे गर्व होता है कि मैं अपने बच्चों को बिना किसी भेदभाव के कम उम्र में आत्मनिर्भर होने और आत्मसम्मान के महत्व को समझाने में सक्षम हूँ। मातृत्व मेरा जीवन, मेरा आनंद, मेरा जुनून, मेरी सबसे बड़ी उपलब्धि है। मेघा जैन गर्ग, एक बेटा और एक बेटी होने के साथ साथ मेघा जैन गर्ग एक उद्यमी और कॉलमिस्ट है। मेघा जैन के दो बच्चे, बेटी ख्याल और बेटा चित्रांश है। ख्याल आठवीं कक्षा में है और चित्रांश पांचवीं में पढ़ते हैं। उन्होंने बताया कि मैं जिव्या वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड के नाम से वेलनेस बिज़नेस चला रही हूँ। ख्याल अब बड़ी हो रही है और मुझे मेरे काम में मदद करने लगी है। मुझे ऐसा कभी नहीं लगा कि बच्चों के साथ मैंने अपने जीवन में कुछ भी त्याग दिया। वो मेरी ताकत है और जीवन के सभी पहलुओं में मेरा समर्थन करते हैं। अब मेरे दोनों बच्चे भी अपना फैसला ले रहे हैं। मैं हमेशा उनकी मदद करने के लिए उनके साथ हूँ। मातृत्व सुंदर यात्रा है। हर रोज नई चुनौती और सीख लेकर आता है, लेकिन ये बहुत अच्छा एहसास देता है। श्वेता अरोरा बजाज। श्वेता अरोरा बजाज भी माँ होने की ज़िम्मेदारी निभाने के साथ अपनी वर्किंग वुमन की ज़िम्मेदारी निभा रही हैं। वो कहती है कि ये कहा जाता है कि एक माँ बच्चे को जन्म देती है, लेकिन मेरे लिए मेरे बच्चों ने मेरी ममता को पुनर्जीवित किया। उन्होंने मुझे मज़बूत और निस्वार्थ महिला बनने में मदद की है और मेरे जीवन की यात्रा को अधिक आनंदमय और यादगार बना दिया है। तीन प्रकार की माँ होने के नाते मुझे तीन अलग अलग तरीकों से जीवन को देखने का जोखिम मिलता है। उन्नति सिंह एक ब्यूटिशियन है और मानसी ब्यूटी अकादमी चलाती हैं। वो कहती हैं कि मातृत्व जहाँ से सभी प्यार शुरू होता है और खत्म भी।
हर बच्चे को माँ होने के लिए एक जैविक रूप से आवश्यक है। पितृत्व एक प्रसिद्ध सिद्धांत है, लेकिन मातृत्व एक तथ्य है। ये केवल नर्सिंग के कार्य में है कि एक महिला दृश्य और मूर्ति के रूप में अपने मातृत्व का एहसास करती है। ये हर पल का आनंद है। जया जुनेजा जया जुनेजा अपनी खुद की कंपनी जे फाइन डिज़ाइन चला रही हैं, जो आत्मबोध के लिए एक रचनात्मक आउटलेट है। वो कहती हैं कि दूसरों के लिए खास पलों को खूबसूरत बनाना मुझे खुश करता है। अपने बच्चों के बारे में बताते हुए वो कहती हैं कि पूर्वी उनकी आत्मा में अग्नि है और उसके हृदय में अनुग्रह। उसने स्विट्जरलैंड से स्नातक की उपाधि प्राप्त की और अब फाइनेंस में मास्टर्स कर रही है। वहीं भुवनेश के जन्म से ही कम दृष्टि है, लेकिन वो एक खुशहाल और प्रेरणादायक इंसान है। उसने बारहवीं पास की है, वो जिम जाता है, पियानो बजाता है। उनकी माँ होना मेरे लिए गर्व की बात है। रितु केडिया, सामाजिक कार्यकर्ता होने के साथ केडिया ग्रुप की मालिक भी हैं। अपने बिज़नेस के साथ अपने बच्चों का भी पूरी तरह से ख्याल रखती हैं। वो बताती हैं कि मैं हमारे संबंधों को शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकती। ये बहुत सुंदर है। हम दोस्ती ज़्यादा पसंद करते हैं। हम दोनों एक दूसरे को खुश रखने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। वास्तव में मिस्सी इतनी देखभाल कर रही है कि हमारी भूमिकाएँ उलट हो गई हैं। मिस्सी कई मायनों में उनकी माँ का प्रभाव है, जिनमें से एक समाज सेवा है। ये माँ बेटे की जोड़ी निविदा और बिना शर्त पर प्यार साझा करती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.